ईटीवी के खास मुलाकात कार्यक्रम में आपका हार्दिक स्वागत है।
Thank you.
Arun ji, Delhi में वित्त मंत्रालय की सारी भागदौड़ के बावजूद आप पिछले कुछ समय से बिहार और पटना पे फोकस कर रहे हैं। क्या आपको लगता है कि आप वहां सरकार बनाने जा रहे हैं?
देखिए, चुनाव हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है और इसके महत्व के दो तीन कारण भी हैं। एक कारण तो स्वाभाविक है कि राजनीतिक दल का अर्थ होता है कि हम लोग सत्ता में आएं और जनता की सेवा करें, लेकिन मुझे लगता है कि बिहार में एक और ऑब्जेक्ट उद्देश्य भी है। हम उभर कर जिस ताकत में आए हैं देश में, अपनी ताकत पे अपने कुछ छोटे सहयोगी हैं उनके साथ मिलकर बिहार में हम सरकार बनाएं। मैं अगर एक बात कहूं जो गलत ना हो कि एक राजनीतिक दल जिसका सबसे अधिक शोषण उसके साथियों ने किया वो हम थे। हरियाणा में हम उनतीस सीटें लड़ते थे, उनतीस पे कोई तीसवीं सीट देने को साथी तैयार नहीं था, अपने दम पे लड़े और सरकार बनाई। महाराष्ट्र में हम संघर्ष कर रहे थे, हमें 118 सीट दे दो, अपनी ताकत पे लड़े और 130 पे पहुंच गए। झारखंड में ये जो दल बदलू टाइप के नेता थे उनके सहयोग से सरकार बनाते थे, अपनी ताकत पे लड़े और अपनी सरकार बना ली। अब तीन राज्य पिछले एक साल में जेडीयू के साथ मिलकर 103 सीट हमें मिलती थी, वो 140 लड़ते थे, हम बड़ा दल हैं। आज उनको औकात पता चल गई कि 100 सीट मिली है गठबंधन में, और 100 में से 20 आती है कि 30 आती है, इसके लिए वो दल संघर्ष करेगा। और मुझे लगता है कि हमारी ताकत उभर कर आए, हम अपनी ताकत पर बहुमत लें और फिर भी साथियों के साथ मिलकर सरकार बनाएं, ये हमारे लिए जरूरी है। और ये जो शोषण का दौर था BJP का साथियों द्वारा, जैसे अन्य राज्यों में समाप्त हुआ, यहां भी कम हो। तीसरा एक और कारण भी है, बिहार की जनता के प्रति भी इस देश की और इस देश के राजनीतिक दलों का एक जिम्मेवारी है। सच में आज देश के बीमारू राज्यों में इतना पीछे चला जाना, आप विकास का मॉडल देखिए क्या है। आपने बिजली के कारखाने नहीं बनाए दस साल में, पंद्रह साल लालू ने नहीं बनाए, लालू जी ने नहीं बनाए, पच्चीस साल में इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन नहीं हो रहा। थोड़ा सा अब गांव में स्कूल बन जाए और एक छोटी सड़क सिंगल लेन बन जाए, नीतीश कुमार जी का डेवलपमेंट मॉडल केवल यही है। मैं इसको प्रिमिटिव डेवलपमेंट मॉडल कहता हूं। कितनी इंडस्ट्री आई दस साल में?
तीसरा आप देखिए, बिहार के अंदर एग्रीकल्चर है, तो कितनी एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज आई। बिहार के अंदर एक बहुत होशियार, तेज तरार दिमाग वाले लोग हैं, ह्यूमन रिसोर्स है, लाखों की संख्या में बाहर पढ़ने जाते हैं, बाहर रोजगार के लिए जाते हैं। आप कितनी यूनिवर्सिटीज वहां पर ला पाए? अगर 123 सीटें, 122 सीटों में बहुमत अपनी ताकत पे भी आ गया, हम तब भी रामविलास जी को, जीतन राम मांझी जी को, उपेंद्र कुशवाहा दिल्ली में भी हमारे साथ ही, हमारी दो सौ बयासी सीटें दिल्ली में हैं, लेकिन हमने सबको गठबंधन में रखा है, तो हम बिहार में क्यों नहीं रखें? पूरे बिहार के सामाजिक जनजीवन में इन लोगों का, इनके राजनीतिक दलों का कम होगा, लेकिन एक महत्व है। जिन समुदायों के वो नेता हैं, कम से कम उसकी भी एस्पिरेशंस, उम्मीदें हैं, तो हम उन सबको साथ लेकर सरकार बनाएंगे। बहुमत हमारा उनके साथ मिलके हो या अपना हो, हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारा स्ट्राइक रेट इतना हो कि हमारी अपनी ताकत बढ़े, जिससे एक न्यूक्लियस सरकार का एंकर बहुत मजबूत हो, लेकिन सबको साथ लेकर सरकार बनाएंगे।
BJP का दावा है कि पहले और दूसरे चरण में जो इक्यासी सीटों पर मतदान हुआ उसमें बावन से पचपन सीटों पे BJP जीत रही है।
देखिए, मैं आंकड़ों की गाथा में अभी नहीं जाऊंगा।
क्या लगता है?
पहले दो चरणों का जो चुनाव था वो कभी भी ऐतिहासिक दृष्टि से BJP के स्ट्रांग होल्ड्स नहीं थे। इक्यासी में से हमारी इक्कीस सीटें थी सिटिंग में, जो हमारी बानवे सीट पिछली बार आई थी उसमें केवल इक्कीस थी।
एग्जैक्टली, हाँ।
इसमें हम बहुत आगे बढ़ेंगे, अपने विरोधियों से काफी आगे रहेंगे। लेकिन जो तीसरा और चौथा फेज है ये उत्तर बिहार का, इसको हम स्वीप करेंगे।
नीतीश कुमार आपके पुराने मित्र हैं और पुराना गठबंधन था, उसके आर्किटेक्ट आप थे। आपके रहते हुए गठबंधन कैसे टूटा इस बार में?
देखिए, व्यक्तिगत संबंध पहले भी थे, आज भी हैं और रहेंगे, लेकिन एक राजनीतिक रिश्ता भी होता है, और वो राजनीतिक रिश्ता ये है कि दोनों दल इकट्ठा मिलके चलें। दो हज़ार चार में जब हम लोग हार गए लोकसभा का चुनाव और यूपीए लगभग अट्ठाईस सीट जीत गया, तो ये लगता था कि यूपीए को बहुत अच्छा बहुमत मिल गया बिहार में, हमारे तो दस ग्यारह एमपी बचे थे सिर्फ, और यूपीए जीतेगा। मैंने जब बिहार का आकलन लगाया तो मुझे लगा कि आरजेडी के जंगल राज के खिलाफ बहुत ज्यादा नाराजगी है लोगों की। नीतीश जी केंद्र में वाजपेयी जी के मंत्रिपरिषद में भी थे।
अगर हम इकट्ठा मिलकर और कुछ कॉन्सेंट्रेटेड बैटल करते हैं तो कम से कम अब अच्छी स्थिति में आएंगे। जैसे कैंपेन बढ़ा तो मैं कन्विंस था कि हमारे लोगों की जंगल राज के प्रति इतनी निराशा थी और हमें जंगल राज को समाप्त करने का मैंडेट मिला। वो भ्रष्ट सरकार थी, वो केवल जातीय आधार पर राज्य को बांटती थी, शासन चले और विकास के नाम पे वोट मिले, लालू जी का कोई आइडिया नहीं था। और ईमानदारी के साथ उस गठबंधन को हमने बनाया, हमने सैक्रिफाइस भी किया, हमारा शोषण भी हुआ, हमें कम सीटें मिली, हम फिर भी स्वीकार कर गए। और मैं एक बात और कहूं कि 2005 के पहले चुनाव में, दो चुनाव हुए थे, पहले चुनाव में आडवाणी जी द्वारा नीतीश जी के नाम की मुख्यमंत्री की घोषणा BJP ने कर दी थी। उस वक्त जॉर्ज फर्नांडिस ने इतराज किया था कि क्यों हमसे तो आपने पूछा नहीं, हमने कहा आप ही के दल के नेता की कर रहे हैं, क्योंकि हमें लगता था कि कोई भी सैक्रिफाइस करो लेकिन जंगल राज से मुक्ति करवाओ। वो हमारा सपना था, वो हमारा संकल्प था बिहार की जनता के प्रति। सरकार चली, आरंभ में एक अनुशासन सरकार में डिसिप्लिन लाने की कोशिश की गई, सरकारी कार्यालय खोलने लग पड़े, लोग दफ्तरों में जाने लग पड़े, डिस्पेंसरी में दवाई मिलने लगी, गांव में स्कूल बनने लगे, छोटे-छोटे काम शुरू हुए। मुझे लगता है कि कुछ समय बाद जेडीयू की नीयत बदल गई और उस नीयत में उनकी ये नीयत थी कि कभी ना कभी हम अपने दम पर अलग राजनीति करें, और उनकी इच्छा ये थी कि लालू प्रसाद जी को जेल हो जाए, और जेडीयू के नेता उसके लिए कोशिश कर रहे थे, कंप्लेंट और केस सारा लड़ने का काम जेडीयू करता था। लालू जी जेल चले जाएंगे, लालू जी के वोट बैंक में से एक बड़ा हिस्सा जेडीयू के साथ आ जाएगा और फिर जेडीयू अपनी ताकत पे सरकार बना लेगी और उसको BJP की जरूरत नहीं पड़ेगी। मोदी जी का विरोध एक बहाना था। जब पूरी देश की मानसिकता ने उसको, उनको स्वीकार कर लिया था तो जेडीयू क्या विरोध करती। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के चेले राहुल गांधी की गोद में चले गए। मतलब कभी मैं कल्पना नहीं कर सकता था कि इस देश के लोहियावादी शरद यादव और नीतीश कुमार, जो बचे हुए दो प्रमुख लोहियावादी हैं, वो कांग्रेस से कभी गठबंधन करेंगे। फिर लालू जी को जंगल राज का छाप देने वाले और ये कहने वाले कि भाई इस व्यक्ति ने बर्बाद किया बिहार को, फिर जाकर उसके पास समर्पित हो गए।
और एक विचित्र सी दौड़ वो अब दौड़ रहे हैं जिसमें कांग्रेस भी है, लालू जी भी है, नीतीश जी भी है। कौन किसको कब ठगता है उस गठबंधन में केवल इतनी योजना बननी है। और मैं हमेशा कहता हूं कि तीन टांग की दौड़ जो होती है वो कभी दौड़ी नहीं जाती, उसमें कभी ना कभी आप लड़खड़ा के गिर जाते हो। और ये गठबंधन खुद तो डूबेगा, लेकिन बिहार को ये डुबाए इसका अवसर इसको नहीं देना चाहिए।
तो राजनीति संभावनाओं का खेल है। वैसे तो जनता आजकल डिसाइसिव मैंडेट देती है, लेकिन एक पल के लिए अगर हंग असेंबली आती है तो क्या फिर से वो सरकार बनेगी?
देखिए, उसकी उसकी संभावना ज़्यादा नहीं है।
नहीं है।
इसलिए संभावना नहीं है क्योंकि पोलराइज्ड इलेक्शन है, दो वर्गों के बीच में, एक तीसरे चौथे ग्रुप लड़ रहे हैं, कम सीटें हैं, और जब दो कंपीटिंग वर्ग होते हैं और उसमें एक को 2-3 परसेंट वोट एक्स्ट्रा मिल जाए तो सीटों का गैप काफी बढ़ जाता है, और वही इस चुनाव में होने वाला है।
एक मित्र ने कहा कि नीतीश कुमार के एक मित्र को आपने दिल्ली में कहा कि आठ नवंबर के बाद नीतीश कुमार दिल्ली में देवदास की तरह घूमते हुए नजर आएंगे। ऐसी कोई
नहीं नहीं, मैं ऐसी भाषा कभी इस्तेमाल नहीं करता।
हाँ,
और आ, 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 मेरा उनके प्रति निजी लगाव हमेशा रहा है, उनका मेरे प्रति रहा है, एक दूसरे का हम आदर करते हैं, राजनीति अलग अलग है।
आपने पार्टी का मैनिफेस्टो जारी किया पिछले दिनों पटना में, काफ़ी अच्छा मैनिफेस्टो था। आपने कहा good governance, development, women empowerment, human resource, सब बातें थी। तो बेसिक स्ट्रेटजी क्या होगी आपकी डेवलपमेंट की if you come to power?
देखिए, मुझे लगता है बिहार में बेसिक स्ट्रैटेजी आरंभ में दो तीन चीजें करने की होगी। नंबर एक, आपको बिहार का एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना पड़ेगा, आपको हाईवेज बनाने पड़ेंगे, आपको रूरल रोड्स बड़ी बनानी पड़ेंगी, आपको बाहर के राज्यों से कोयला लाकर बिहार के पानी का इस्तेमाल करके हाइडल के माध्यम से बिजली का निर्माण शुरू करना पड़ेगा। तो सड़क, बिजली और पानी, ये बिहार की पहली स्ट्रेटजी होगी। जब एक बार वो आ जाए तो एक दूसरे तरफ आपको बिहार के अंदर एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज खड़ी करनी पड़ेगी, वहां की कृषि अच्छी है। तीसरा, बिहार बहुत जल्दी से इंडस्ट्रियलाइज हो जाएगा ऐसी स्थिति नहीं है। कोई लोग आंध्र प्रदेश जाना चाहेंगे, कोई अन्य राज्यों जाना चाहेंगे। तो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री के अलावा आपको बिहार का सर्विसेज सेक्टर डेवलप करना पड़ेगा। उसमें दो स्ट्रेटजी होंगी।
आरक्षण का जो विवाद उठा था, I think by now it is sorted out था ही नहीं।
कोई विवाद था ही नहीं। भागवत जी ने कभी नहीं कहा कि आरक्षण समाप्त होना चाहिए। संघ 91 से मंडल आयोग के समर्थन में बोलता आया है और आज भी उन्होंने भी स्पष्ट कर दिया, BJP तो हमेशा कमजोर वर्ग का आरक्षण होना चाहिए, इसके अलावा कोई दूसरी सोच ही नहीं है हमारी।
बीफ कोई मुद्दा बनेगा इस चुनाव में, लगता है ऐसा कुछ?
देखिए, मुझे बताइए ये कहां से मुद्दा बना।
लालू यादव वगैरह सरकार।
आज मैंने एक सरदार पटेल मेमोरियल लेक्चर दिया, मैंने कहा कि आज आप भी टेलीविजन चलाते हैं, एक्चुअल news और चैनल प्रमोटेड news दोनों के अंदर अंतर होता है। अब कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है कि कैटल प्रोटेक्शन होगा, काउ प्रोटेक्शन तो कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट है। उन्नीस सौ चौवन से लेकर हर राज्य में कानून है काउ स्लॉटर के खिलाफ। नॉर्थ ईस्ट में नहीं है, बंगाल और केरल में नहीं है, बाकी पूरे हिंदुस्तान में है। तो आज तक तो बीफ इशू नहीं बना, क्योंकि हम पावर में आ गए तो वो उन्नीस सौ चौवन का कानून और 1950 का संविधान होते हुए भी वो इशू बन जाएगा। तो ये चैनल प्रमोटेड इशू है, ये जमीन पे कोई इशू नहीं है।
अभी ये नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन पे आपने कहा कि it ignores the basic structure of Indian constitution like and collegium is like a Gymkhana club. How and why you are so harsh, unlike Arun Jaitely this time?
देखिए, मैं मानता हूं कि किसी भी इन संस्था को लोकतंत्र के दायरे में काम करना है।
एग्जैक्टली.
संविधान में लिखा है कि जज कैसे बनेंगे, फैसला संविधान के अनुकूल होगा या संविधान के विरुद्ध में होगा। आप कहिए independence of judiciary basic structure है, बिल्कुल है, वो इंडिपेंडेंट रहे, क्रेडिबल रहे, लेकिन ये व्यवस्था कि किसी मुख्यमंत्री का, किसी राष्ट्रपति का, किसी प्रधानमंत्री का, लॉ मिनिस्टर का इससे कोई संबंध ही नहीं होगा और हमसे कोई सवाल नहीं पूछ सकता, हम जिसको चाहे बनाएंगे। ये तो केवल जिमखाना क्लब में होता है कि जो पुराने मेंबर्स हैं वो नए मेंबर्स को बनाते हैं, कोई दूसरा इंटरफेयर नहीं कर सकता। कॉन्स्टिट्यूशनल अपॉइंटमेंट तो पूरी दुनिया में इस प्रकार से नहीं होती।
तो फिर आपने स्टैंड क्यों चेंज किया? आपने कहा कि विल ओबे दिस ऑर्डर.
नहीं नहीं, देखिए, all court orders have to be accepted. I can't decide it's a right order or wrong order.
O
I am entitled to say that it's an incorrect order, but I have to obey even an incorrect order because that's the rule of law.
तब ये चैप्टर क्लोज हो गया, फाइनली सेटल्ड है या फिर कभी रीथिंकिंग होगा इस पे?
देखिए, मैंने इस पे एक वाक्य अंत में कहा था उस डिबेट में कि जो एनजेएसी बना था वो तो समाप्त कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने, लेकिन एक बेहतर व्यवस्था के लिए, एक ट्रांसपेरेंट व्यवस्था के लिए डिबेट चलती रहेगी जब तक वो अच्छी और ट्रांसपेरेंट व्यवस्था नहीं आएगी।
तभी आज कलराज मिश्र ने एक आर्टिकल में इसी बात को दोहराया है कि
तो ये तो एक चर्चा का विषय है, मुझे लगता है संसद में भी ये विषय आएगा।
तो अभी जो वैकेंसीज हैं 400 के आसपास, ये प्रोसेस इनको भरने का चालू होगा या रुका रहेगा?
वो होगा जो स्वाभाविक है, जजमेंट के मुताबिक जो नई व्यवस्था है तो इसको होना भी चाहिए, वैकेंसीज तो नहीं रहनी चाहिए।
और एक मैं कह रहा था कि काफ़ी समय तक प्राइम मिनिस्टर का मीडिया से कम्युनिकेशन गैप रहा, आपने बड़ा पॉजिटिव स्टेप उठाया और प्राइम मिनिस्टर की मौजूदगी में पिछले दिनों संवाद करवाया लोगों से। तो was it a one time exercise और it will be regular affair?
ये करते रहेंगे। प्राइम मिनिस्टर इंडिविजुअल भी मिलते हैं, कुछ प्रोफेशनल वर्किंग जर्नलिस्ट को एक स्ट्रक्चर्ड ग्रुप में भी मिले और वो मिलते रहेंगे।
बहुत अच्छा प्रयास था, काफ़ी इसकी तारीफ हुई। एक सोशल मीडिया पे कुछ कंट्रोल करना चाहते हैं सुना सरकार?
देखिए, कोई कंट्रोल सोशल मीडिया पे संभव नहीं है।
नहीं।
मुझे लगता है सोशल मीडिया का जो प्रयोग करते हैं वो बहुत बड़ी ताकत है, वो खुद भी रिस्ट्रेंट एक्सरसाइज करें। विशेष रूप से जहां मजहबी या जातीय विषय आते हैं वहाँ रिस्ट्रेंट रखना पड़ेगा, क्योंकि वो फ्रेंजी क्रिएट कर सकता है और इस देश को बिना उस फ्रेंजी के चलना चाहिए।